तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो केन्या कबड्डी लीग है, इसका भाई जो सत्तरवां मैच जो कि खेला जाएगा यूओएन टाइगर यानी कि UOT वर्सेस गिथुराई चीताज यानी कि भाई जीसीके के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको यहाँ से स्किप नहीं करना है, अदरवाइज इसमें आपका ही लॉस होने वाला है। लेकिन मेरे भाई अगर आप वीडियो को कंप्लीट देखते हो तो इजीली आप इस मैच में काफी अच्छी विनिंग कर सकते हो। 20 लाख की यहाँ पर जीएल लगी हुई है। वही अगर बात करें तो स्मॉल लीग के भी काफी सारे कॉन्टेस्ट है, दोनों जगह हम काफी अच्छी मतलब विनिंग करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोनों टीम्स के एक एक प्लेयर के बारे में बात करेंगे, सारी अपडेट आपको देने वाला हूं। सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर भाई जो जीएल लगी हुई है ना बीस लाख की, इसके लिए आपको छह ग्रैंड लीग की टीम मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी, यानी कि छह जीएल टीम्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको टेलीग्राम चैनल का और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया हमारा टेलीग्राम चैनल तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी हमारी फुल एंड फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। उम्मीद है दोस्तों आपने टेलीग्राम चैनल ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो कर लीजिएगा। अगर मान लो बाई चांस लिंक वर्क ना करे तो आप कैसे ज्वाइन करोगे वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप देख लीजिए हर मैच की छह जीएल टीम आपका भाई आपको प्रोवाइड करवा रहा है, ठीक है। इस मैच की भी छह जीएल टीम आपके लिए आ जाएंगे, बस आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। अगर मान लो बाई चांस लिंक वर्क ना करे तो आप क्या करोगे, तो आपको डायरेक्ट बाई सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। टेलीग्राम पर जाकर at the rate K P M team आपको सर्च करना है। जैसे ही आप ये चीज सर्च करोगे आपको जो टॉप पर चैनल दिखेगा ना, यही हमारा एकमात्र चैनल है। इसके अलावा जो नीचे तीन चैनल दिख रहे हैं, तीनों के तीनों बिल्कुल फेक चैनल है, इनके ऊपर आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। अब चलिए भाई बात करते हैं यहाँ पर मैच के बारे में। तो दोनों टीम्स की पॉइंट्स टेबल एक बार देख लेते हैं। गीथुराई चीताज की बात करेंगे तो देख सकते हो ग्यारह मैच में से पांच मैच जीते, पांच मैच हारे, एक मैच इनका टाई रहा है। स्कोर डिफरेंस काफी अच्छा ये लेकर चल रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो प्लस सिक्सटी का इनका स्कोर डिफरेंस है, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है कि यहाँ पर जो दूसरी टीम है UOT की यानी कि यूओएन टाइगर्स की, तो दस मैच इन्होंने खेले, दस मैच में से इन्होंने तीन मैच जीते, सात मैच हारे और स्कोर डिफरेंस भी बहुत ही ज्यादा माइनस में है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, यानी कि यहाँ पर फेवरेट आपके लिए हंड्रेड परसेंट जीसीके की टीम रहेगी, लेकिन यूओएन टाइगर्स भी यहाँ पर भाई कभी भी पलटवार कर सकते हैं। तीन मैच जीते हुए हैं तो ऐसा नहीं है कि ये जीतना जानते नहीं है, ये भी भाई काफी अच्छी अपनी मतलब परफॉर्मेंस दे सकते हैं। अब चलिए भाई बात करते हैं यहाँ पर दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन की, उसके बाद भाई मैं आपको टीम बना के दिखाने वाला हूं। यहां से अगर बात करें तो स्टार्टिंग सेवन की एक बार हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले यूओएन टाइगर्स की, उसके बाद भाई चलेंगे हम सीधा जो GCK की टीम है इनकी स्टार्टिंग सेवन की तरफ। तो यहाँ पर आपको एम रेमंड दिखेंगे जो लगातार अब अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। लास्ट के दो मैच में देख सकते हो, उससे पहले भी एक मैच में परफॉर्मेंस आई थी, लेकिन इस मैच से पहले कभी भी कुछ भी इन्होंने इस सीजन नहीं किया था। लेकिन जब से एक बार परफॉर्मेंस दिया उसके बाद बीच में एक दो मैच फिर खराब गया, लेकिन बाद में फिर से वापसी अब इन्होंने की और अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। आप चाहो तो आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो, इवन एक आधी जीएल में आप इन्हें वीसी भी ट्राई कर सकते हो। वहीं अगर बात करें और प्लेयर्स की तो और तो कोई इतना अच्छा प्लेयर यहां पर नजर नहीं आ रहा। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की तो यहां से एस मगेरो इंजर्ड है, अगर ये खेलता है तो आपके लिए मस्ट पिक में से एक होने वाला है, लेकिन अगर नहीं खेलता है तो अगेन भाई एस करांजा को तो हम अपनी टीम में रखेंगे ही रखेंगे, लेकिन इसके अलावा फिर हम यहां से किसी को नहीं रखने वाला। विक्टर खंडीसा की बात करें तो जीएल मिनी जीएल की एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा डी मवंगी की बात करें तो इन्हें भी आप जीएल मिनी जीएल की एक आध टीम में ट्राई कीजिएगा। यहां से अगर बात करें तो जे किनवे आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, क्योंकि बीच बीच में रह रह के इन्होंने काफी अच्छी अच्छी परफॉर्मेंस दे रखी है, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। सबसे बड़ी बात क्या रहती है भाई इनकी अच्छी परफॉर्मेंस में कि ये भाई आपको रेडिंग सेक्शन में होते हुए डिफेंस में भी काफी अच्छे पॉइंट देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो सात टैकल लास्ट मैच में किए है, मतलब जिस मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आई थी, और उसके अलावा चार इन्होंने टच पॉइंट भी निकाले हुए हैं। इसके अलावा जो बिल्कुल लास्ट मैच था उसकी अगर बात करें तो यहाँ पर भी आपको देखिए तीन टैकल, चार टच पॉइंट, चार बोनस पॉइंट निकालते दिखे थे। बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी थी, जरूर से आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा भाई यहाँ पर अगर बात करें तो ए वेकेसा अगर खेलता है तो भाई आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। लास्ट मैच में छह टैकल करके गया बंदा, लेकिन भाई अब इन्हें टीम खिलाएगी नहीं खिलाएगी ये एक देखने वाली बात होगी। बात करते हैं सामने वाली टीम की, यानी कि भाई GCK की टीम की, जहां से हम पांच प्लेयर लेकर चलेंगे। इनकी तरफ से अगर बात करें तो सी ओचेंग आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। मैच इन्होंने बीच में तीन मिस किए थे, अदरवाइज भाई ये भी टॉप पॉइंट्स गेटर की लिस्ट में यहाँ पर पूरे सीजन में मिल जाते हैं आपको। काफी शानदार प्लेयर है। आर अमोंडी की बात करें भाई रह रह के हर मैच में सब्सटीट्यूट लिस्ट में रहते हैं और किसी किसी मैच में वापस आकर इतनी शानदार परफॉर्मेंस देते हैं जो मतलब लाजवाब होती है। तो आप इन्हें अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चलिएगा, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक साबित हो सकते हैं। डी ओचेंग की बात करें तो आप इन्हें भी अपनी टीम में रख सकते हो। तीन मैच खेले और तीनों ही मैच में कमाल किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो छह टच पॉइंट निकाले लास्ट मैच में, उससे पहले वाले मैच में सात टच पॉइंट, उससे पहले वाले मैच की बात करें तो ग्यारह टच पॉइंट, एक बोनस पॉइंट और एक टैकल भी किया हुआ है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। आई नगाचा की बात करें तो जीएल मिनी जीएल की एक आध टीम में रोटेशन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में as a trump card pick अगर आप चाहो तो आप इन्हें रख सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करेंगे तो कोई बड़ा प्लेयर यहां पर आपको नहीं दिखेगा। जे मुनगेटी अच्छा खेल रहे थे, मतलब ठीक ठाक खेल रहे थे, लेकिन लास्ट के कुछ मैचेस इन्होंने मिस किए हैं। अब अगर बात करें भाई यहां पर डिफेंस सेक्शन की, तो डिफेंस सेक्शन में जो दो प्लेयर है ना इनके, ये बहुत ही खतरनाक प्लेयर है। टी मुरुथी की बात करें तो हर मैच में, ऑलमोस्ट हर मैच में परफॉर्मेंस आई है। इसके अलावा भाई एच मिगेट भी काफी अच्छा खेल रहा है, ये भी लगातार अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे रहे हैं, तो दोनों को आप अपनी टीम में रख सकते हो। इवन ग्रैंड लीग में दोनों आपके लिए सीवीसी के भी अच्छे दावेदार होने वाले हैं। बात करते हैं टीम की, तो चलिए मैं आपको टीम भी बना के दिखाता हूँ। यहाँ से एच मिगेट को अपनी टीम में रखेंगे, इसके अलावा टीम मुरुथी को अपनी टीम में रखेंगे और यहाँ से एम रेमंड को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। बात करें अगर यहाँ पर भाई इसके अलावा किसी प्लेयर की तो ए नगांगा अगर खेलता है तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में एस करांजा को मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। बाकी अगर एस मगेरो खेलेगा तो हंड्रेड परसेंट ट्राई करेंगे, बाकी कोई खेले ना खेले कोई फर्क नहीं पड़ता। बात करें अगर यहाँ पर भाई रेडिंग सेक्शन की तो सी ओचेंग हमारी टीम में रहेंगे। जे किनविया को मैं अपनी टीम में रखने वाला था लेकिन अब नहीं रख पाऊँ क्योंकि यहाँ से मैं पाँच दो का कॉम्बिनेशन बना रहा हूँ इन फेवर ऑफ जीसी के। अगर आप भाई चार तीन का कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो भाई आप जे किनविया को जरूर रखिएगा, बट अभी मैं नहीं रखने वाला, आर अमोंडी को रखेंगे। नीचे अगर आप चलोगे तो भाई यहाँ पर आपको काफी सारे अच्छे ऑप्शन दिखेंगे, जैसे कि भाई यहाँ से आपको दिखेंगे आई नगाचा जो लगातार अच्छा करते नजर आ रहे हैं। इसके अलावा भाई जो डी ओचेंग है ये बहुत ही शानदार प्लेयर है, लास्ट के तीन ही मैच खेले बंदे ने इस सीजन और तीनों में कमाल किया है। अब अगर बात करें यहाँ पर सी वी सी की तो कैप्टनसी अभी के लिए भाई मैं यहाँ से टीम मुरुथी को देने वाला हूँ, वीसी भाई मैं आर अमोंडी को देने वाला हूँ। सारी दुनिया भाई एस करांजा को कैप्टन या वीसी जरूर लेकर आएगी, अगर आप चाहो तो आप इनके साथ जा सकते हो। मेरी टीम में अभी इनकी जगह नहीं बनेगी एज ए सी वी सी, तो अभी के लिए मैं अपनी टीम में एज ए प्लेयर ही खिला रहा हूँ। टीम प्रीव्यू की बात करें तो वो आपके सामने ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, कोई भी चेंजमेंट होता है तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर दी जाएगी। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। कोई भी अगर आपको चेंजमेंट करना हो तो वो आप वीडियो के हिसाब से कर सकते हो। छह जीएल की टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेंगी। स्मॉल लीग की टीम में कोई चेंजमेंट होता है, मान लो इन प्लेयर में से कोई एक प्लेयर नहीं खेलता तो उसकी जगह किसको लेना वो सारी अपडेट आपको दूंगा। अगर यहाँ पर भाई एस मगेरो खेलता है ऑलराउंडर सेक्शन में तो उसको किसकी जगह पर लेना वो भी आपको बताऊंगा, बस आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।